हाई फ्रेंट्स वेलकम बैक मैं हूँ जैजर डेवलपर और आज की इस वीडियो में मैं आपको लोगिन पेज बनाना सिखाऊंगा वो भी एकसल के यूजर फर्म पे पहले मैं इसे ओपन कर देता हूँ यहाँ पर मैंने एक फाइल रखी है इसे ओपन करके बताता हूँ कि किस तरीके से हम एक लोगिन पेज को डिजाइन कर सकते हैं वो भी सिर्फ दो मिनिट में तो देखे मैंने यहाँ पर यूजर नेम पासफ़ड और लोगिन लिया हूँ है यहाँ पर देखते हैं मैं अपना यूजर नेम और पासफ़ड डालके इस ओपन करूंगा तो जैसे ही हम लोगिन पे क्लिक करेंगे तो एकसल की वर्कबुक ओपन हो जाएगी पहले मैं यहाँ पर तेखते हैं हम इसका यूजर नेम डलते हैं जैसे मैं अजय डाल रहा हूं और यहां पर 1234 पासवर्ट डाल रहा हूं और यहां लोगिन से मैं इसकी वर्कबुक को ओपन कहूंगा देखो क्या आप भी इस तरीके का लोगिन पेज डिजाइन करना चाहते हैं वो भी सिर्फ दो मिनिट में तो चलिए शुरू करते हैं मैं यहां developer में आ जाता हूं visual basic open करता हूं visual basic में यहां user form 1 में देखो मैंने क्या किया है वह मैं आपको नया user form लेके बताता हूं कि कितनी जल्दी मैंने एक user form को design कर दिया है वह भी login page को उसके लिए आप net चालू कर सकते हैं अपने browser से या net चालू करके बहुत अच्छे-ची image आपको internet में available मिल जाती है जिसमे user name और password वाली जो image है वह आपको मिल जाएगी जैसे मैंने एक image download कर रखी है यहां download में यहां login image में आप देख सकते हैं मैंने एक बनी-बनाई image download कर रखी है अब आप समझ गया होंगे मैंने क्या किया है मैं अब इस image को एक नया user form लेके बताता हूं जैसे मैंने यहां user form लिया है यह देखो यहां पर user form लिया है उसे मैं बड़ा कर देता हूं थोड़ा सा अपने साइज के इसाब से जैसे साइज लेनी है और अब देखो यूजर फॉर्म पर क्लिक करने के बाद F4 बटन प्रेस कीजिए और यहां पिक्चर ऑप्शन में जाईए पिक्चर में क्लिक कीजिए और यहां आपको जहां जैसे आपकी इमेज जहां सेव कर रखी है आपना डाउनलोड कर रखी है वहां पर जाईए देखो मैंने यहां पर यह मैंने डाउनलोड में यहां यहां डाउनलोड में login image के folder में save कर रखिए तो देखो यहाँ login image folder है double click किया और यह हमारी image है मैंने यहाँ पर click किया और इसे open कर लिया आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से 2 minute में login page की पूरी design तेयर कर लिए अब देखो सिर्फ design तेयर करने से अपना काम पूरा नहीं हो जाता है यहाँ पर मैं कुछ नहीं कर सकता है यह सिर्फ एक image है अब मैं इस image का क्या करता हूं देखते हैं यहां मैं सबसे पहले toolbox open कर लेता हूं इसे close करना है अब यहां पर मैं एक label ले लेता हूं और उस label को इस login की size के सबसे adjust कर लेता हूं देखो यह अब यहां पर इसे close किजिए f4 button प्रेस किजिए और यहां caption में इस label के नाम को हटा कर उसके बाद यहां पर इसका back color है यह transparent कर देंगे हम यहां पर click करके और जो इसका color है वह हम चालू कर देंगे open कर देंगे इसको वापिस से transparent से हटा देंगे यहां पर यह color ले लेबल में coding कर सकते हैं लेबल में click करके coding कर सकते हैं यह काम तो हो गया अब हम यहां पर text box रखेंगे देखो यहां visual basic में toolbox open करता हूँ यहां पर यह text box लेते हैं अब हम text box की design करेंगे इसके नाप के हिसाब से हमें रखना होगा ताकि अपने को विक्कत नहीं आए यहां efforts है मैं यहां पर इसकी थोड़ी सी design को change कर देता हूँ जैसे इसमें cambria font ले लिया उसके बाद bold और 14 इसकी size कर दी रॉन करके एक बार देख लेते हैं इसकी size बराबर है थोड़ी सी बड़ी करनी पड़ सकती है तो मैं इसकी size ले लेता हूँ 18 और थोड़ा सा इसको बड़ा कर अब देखो इसमें मैंने यहां पर इसका जो border color है वो भी चालू कर दूँगा और यहां back color इसको मतलब यह transparent हो जाएगा यह transparent लिखा हुआ है यहां पर तो यह transparent कर देंगे आपन अब देखो यहां run करके देखते हैं बिल्कुल बीच में नहीं आ रहा यह center में नहीं आ रहा तो इसको थोड़ा सा उपर खिसकाने के लिए हम यहां customize में जाएंगे और यहां थोड़ा सा निचे करेंगे और यह टॉप पे मैं यहां पर 194 कर दूँगा ताकि वो थोड़ा सा उपर चला है एकदम center में आ जाएगा तो जब आपन लिखेंगे तो दिखेगा एकदम center में दिखेगा तो अच्छा लगेगा अब देखो इसके border को भी हमें हटाना है मतलब border भी नहीं दीखना चाहिए तो यहां पर यह हम इसको transparent कर देंगे अब आप देख सकते हैं इसको run करके यह तरह मैं इसको copy करके मतलब यह control से drop and drag and drop कर रहा हूं तो यहां पर भी है और यहां इसको फिल से run करके देखते हैं देखो यह अब समझ गया होंगे कि यहां पर एक text box रखा हुआ है जो दिख नहीं रहा मैं इसको वापिस से transparency हटा के बता रहा हूं यह text box रखा हुआ है जो hide है यहां पर यह text box 1 नाम है इसका text box 2 नाम है हमने इसको transparent कर दिया है यह इसके border और back color को बिल्कुल ही हटा दिया है दिख नहीं रहा अब देखो यहां पर login page में भी कुछ coding करेंगे हम उससे पहले मैं यहां पर coding करूंगा कि text box में आपन जैसे लिखते हैं यह जैसे मैंने अजय लिखा मैं अपना username रख रहा हूं और यहां पर जब password लिख रहा है 1234 तो यह password दिखाई दे रहा है तो हमें यह password दिखाई नहीं देना चाहिए उसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर क्लिक करके यहां पर यह जो property box है उसमें आ जाएंगे और यहां पर हम देखेंगे यह password character मतलब password चार में हम अगर star लगा देते हैं यहां text box को select किया हुए मैंने star लगा देते हैं और enter कर देते हैं अब देखो अब मैं यहां पर अज्य लिख रहा हूं तो वह नाम दिखाई दे रहा हुए पर मैं 1,2,3,4 लिख रहा हुए तो इस तरीके से एक password का look आ जाता है इसमें इसके बाद अब हम आ जाते हैं यहां पर हमें क्या करना है यहां पर डबल क्लिक करेंगे और यहां क्लिक करके जाएंगे अंदर कोड में और लिखेंगे कि इफ अगर यूजर फॉर्म जो है आपका जैसे टू है तो टू उसमें टेक्स्ट बॉक्स वन में यूजर फॉर्म की स्पेलिंग गलत आ गई तो वह शहीं नहीं बताएगा यहां टेक्स्ट बॉक्स देखें यूजर एफ ओर यूजर फॉर्म 2 टेक्स्ट ons टेक्स्ट बॉक्स 1 की जो वेल्यू है वह क्या अने चाहिए तो इक्वल्स टू डबल कोट में मैं उसकी वेल्यू लिखूंगा आजए और करके और मतलब और एक वह भी keyword है हमें कोई दूसरा statement या दूसरी condition लेनी होती है जब भी if में तो हम और का use करता है जैसे मैं यहां पर लिखूंगा user form to dot text box और इक वेल्ट होगे dot value और equals to यहां पर जो password है वो डालूँगा मैं इसके बाद then then करके यहां पर end if के बीच में क्या होना चाहिए देखो यहां पर यह code अलग है यहां थोड़ा सा मैं एंटर करके आपको थोड़ा सेपरेट कर लेता हूं तो आपको बता चलेगा यहां पर देखो if के अंदर अपने को code लिखना है application dot visible equals to true अगर यह conditions apply हो जाती है तो हमारी applications दिखने ही चाहिए उसके बाद unload क्या होना चाहिए कि जैसे अब हम एक example के लिए बता देता हूं अगर हम यहां पर click करते हैं और यहां पर मैंने जैसे अजय डाल दिया 1 2 3 4 डाल दिया उसके बाद जैसे ही login करूंगा तो यह page तो login हो गया पर यह unload नहीं हो रहा ह एसा कैसा ही है तो हमें user form close हो जाना चाहिए ऐसी coding करनी है अब देखो यह true हो जाने के बाद user form close हो जाएगा user form close करने के लिए यह code लगाएंगे unload user form2 यहां पर यह code लगाएंगे userfo user form2 गलत spelling लिखे तो code run ही नहीं करने देगा अब मैं यहां पर इसे run करके यहां पर click करता हूं तो जैसे ही मैं click कर रहा हूं कुछ हो ही नहीं रहा क्योंकि मैंने यहां पर username और password लिख दिया user name और password लिख दिया अब login करूंगा देखो यह close हो गया तो इस तरीके से हमने login button में भी code लिख दिया है अब हम login code को effect देंगे जहां पर जैसे mouse का cursor login पर जैसे ही जाएगा तो उसका जो यह border color वह highlight होगा और जैसे user form पर जाएगा वह border color वैसा पर वैसा ही हो जाएगा तो उसके लिए हम थोड़ा सा इसको किसका देते हैं इसमें यह चू टोप index है यह top ठीक है यह 377 कर देते हैं तो आप alignment सिख जाएंगे उसके बाद और यह exact उसमें जहां login था उसमें exact आ चुका है अब देखो इस पर हम mouse move पर जाएंगे यहां पर double click करेंगे यह तो click effect है अब यहां से mouse move effect लेंगे देखो हमें फिर से बता देता हूं यहां पर user form 2 में यह login form में मैंने double click किया double click के बाद यह तो click effect है अब हम लेंगे mouse move effect मतलब अगर mouse उसके उपर से move करता है mouse का cursor उसके उपर से move करता है तब क्या effect होना चाहिए तो अब हम लिखेंगे user form 2 dot label जो label है हमारा label 1 है वो अगर नहीं पता चले तो यहां पर click करें यहां पर click करें और refer button से यहां पर देख लें कि यह label 1 है या नहीं तो label 1 है अब मैं यहां पर label 1 dot इसमें जो होगा वो border color होगा यह हमारा border color ही लेना है हमको equal करके हमें RGB set करेंगे और RGB में लिखेंगे 255 255 यह हमारा white color red green blue अगर 255 होते हैं 255 होते हैं तो वो white color होता है अब देखो यहां पर हम run करके इसको देखते हैं एक बार user form में आ जाते हैं और यहां run करके देखते हैं देखो इस पर जैसे ही mouse जाएगा तो यह white color होगा पर white color तो हो गया अब जैसे user form पर आ रहा है तो वह color हट ही नहीं रहा तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें user form पर double click करना पड़ेगा पहले यहां से वह code copy कर लेते हैं यह वाला user form पर double click कर इस click effect में जाता है click effect में जाने के बाद यहां user form के mouse move पर जाएंगे देखो user form का mouse move effect यहां पर वह paste कर देंगे अब paste करने के बाद उसका color है वह 80 कर देंगे करने के बाद अब जब हम उसे run करेंगे तो mouse जैसे उस पर ले जाएंगे तो white color हो जाएगा और वापिस user form पर लाएंगे तो उसका color वापिस हलका हो जाएगा मतलब 80 हो जाएगा तो वह हलका ही होगा जैसे देखो आप इसका effect आप देख सकते हैं अब दूसरी चीज यह है कि हमें यहां पर इस workbook में जाना है इस workbook में देखो यहां पर मैंने कर रहा है application.visible false मतलब जैसे ही यह workbook open होगी तो उसकी application false हो जाने चाहिए उसके बाद यहां पर user form 1 दिखना चाहिए पर अपन ने जो काम किया वो user form 2 में किया है तो यहां पर मैं कर देता हूँ user form 2 अब इस file को मैं close कर देता हूँ यहां से और वापिस login करता हूँ इसको तो देखो यहां पर आप देख सकते हैं युजर फर्म टूर्शो है और यहां पर मैं लिख रहा हूँ आजे और यहां पर 1,2,3,4 और यह login page पर यह बटन पर क्लिक कर रहा हूँ तो आपकी यह Excel की workbook open हो चुकी है आज की इस वीडियो में हमने किस तरिके से login page को design कर सकते हैं वो भी बहुत जल्दी वो सिखा है आज के लिए बस इतना ही thanks for watching